Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं TGT, PGT, KVS, NVS, LT में, उन सभी क्वेश्चंस को टॉपिक वाइज आपके समक्ष प्रस्तुत कर रही हूँ। दोस्तों, यह सीरीज नंबर 55 है। एंड दोस्तों, इन सभी एग्जाम्स को प्रिपरेशन आप सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं, मेरे चैनल पे सभी वीडियोज सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उन सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। तो दोस्तों, चलिए चलते हैं आज के प्रश्नों की श्रृंखला की तरफ। तो दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन है कि एच हैरिसन क्लार्क के अनुसार शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के मूलभूत घटक हैं। तो उनके अनुसार, एच हैरिसन क्लार्क के अनुसार शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के मूलभूत घटक कौन कौन से हैं? यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है, पेशीय बल, पेशीय सहन शक्ति तथा हृदय श्वसन सहन शक्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर हम किसी सिक्के को चार बार उछालें तो उसमें हेड और टेल आने की संभावना कितनी बार होगी? तो दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है, सोलह बार होगी। अगर हम किसी सिक्के को चार बार उछालते हैं तो दो संभावनाएं होती हैं, एक हेड और दो दूसरा टेल। अतः हेड अथवा टेल आने की कुल संभावनाएं टू की पावर फोर यानी कि सोलह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन शोध का विषय नहीं हो सकता? वस्तुएं, घटनाएं, मानव विचार। तो दोस्तों, वस्तुओं पर भी शोध किया जाता है, घटनाओं पर भी, मानव पर भी। विचार आपका शोध का विषय नहीं है। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी मनोवैज्ञानिकों का लगभग मत है कि खेल प्रेरणा होता है। क्या होता है? पूर्व, या ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, संस्कृति की पूर्वी स्थिति की क्या होता है? खेल प्रेरणा होता है। सभी मनोवैज्ञानिक ये मानते हैं कि जो खेल होता है वह संस्कृति की पूर्वी स्थिति की खेल प्रेरणा होता है। ठीक है, जो खिलाड़ी के प्रदर्शन पर उसकी संस्कृति का प्रत्यक्ष एवं परोक्ष दोनों प्रकार का प्रभाव दृष्टिगत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसिक कोच कहलाता है। तो दोस्तों, यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, मानसिक कोच क्या कहलाता है? शैक्षिक खेल मनोवैज्ञानिक। मानसिक कोच क्या कहलाता है? शैक्षिक खेल मनोवैज्ञानिक यानी एजुकेशनल स्पोर्ट्स साइकोलॉजिस्ट। वह विद्यार्थी के मानसिक स्तर को ध्यान में रखकर खेल मनोवैज्ञानिक के आधार पर विद्यार्थी को प्रशिक्षित करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्युत्तर जो उच्च स्तर पर सीखा जाता है, होता है ऐच्छिक की अनैच्छिक की सामान्य की सर्वदा के लिए। तो दोस्तों प्रत्युत्तर जो उच्च स्तर पर सीखा जाता है वो होता है अनैच्छिक, ठीक है। प्रत्युत्तर जो उच्च स्तर पर सीखा जाता है अनैच्छिक होता है, यानी अनैच्छिक का यहाँ पे तात्पर्य है प्राकृतिक। इसको किसने प्रोड्यूस किया था? जैसे कि रूस के मनोवैज्ञानिक इवान पावलोव ने इस प्रक्रिया की खोज की। उन्होंने असंबद्ध संकेत यानी नेचुरल सिग्नल और बाह्य वातावरण जैसे भोजन रखना एक साथ करके कुत्ते के साथ प्रयोग किया, ठीक है। अर्थात जब भी भोजन रखते और उसी समय असंबद्ध संकेत के रूप में घंटी भी बजा देते थे, आवाज उत्पन्न करते थे और बार-बार घंटी भोजन दे दे करके क्रिया को दोहराया गया। एक समय ऐसा भी आया कि जब भोजन नहीं भी रखा गया, केवल घंटी बजाया गया तो भी कुत्ते के मुंह में लार आ गई, अर्थात एक अनैच्छिक क्रिया हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्लेषण निम्नलिखित में से किसका भाग है? भावनात्मक क्षेत्र का, कि मनो मनस्चालक क्षेत्र का, कि मनोशारीरिक क्षेत्र का, कि संज्ञानात्मक क्षेत्र का? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। विश्लेषण जो है संज्ञानात्मक क्षेत्र का महत्वपूर्ण अंग है और संज्ञानात्मक क्षेत्र अनुसंधान में आंकड़ों के संकलन व सारणीयन के प्रयोग के पश्चात प्राप्त निष्कर्षों के परिणाम तथा निष्कर्षों की व्याख्या से संबंधित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलों में प्रतिभा खोज के लिए कौन सा कारक सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है? तो दोस्तों इसमें मोटर कुशल गुणवत्ता ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। खेलों में प्रतिभा खोज के लिए सबसे महत्वपूर्ण कारक होता है मोटर गुणवत्ता। यह मोटर से अभिप्राय मोटर न्यूरॉन से है, जो कि मस्तिष्क की तंत्रिका कोशिकाओं के लिए प्रयुक्त नाम है, जिनकी सहायता से मस्तिष्क और शरीर के विभिन्न अंगों की मांसपेशियों के बीच परस्पर संदेशों का तालमेल होता है। अतः मोटर गुणवत्ता जितनी ही अच्छी होगी, व्यक्ति द्वारा खेलों में प्रदर्शन चुस्ती फुर्ती और सजगता की अधिकतम उपस्थिति के कारण उतना ही अच्छा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्किनर के द्वारा सीखने से संबंधित दी गई परिभाषा है। तो यहाँ पे स्किनर ने कौन सी परिभाषा दिया है सीखने की दोस्तों? जैसा कि ये बहुत प्रचलित परिभाषा है, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है। सीखना व्यवहार में उत्तरोत्तर सामंजस्य की प्रक्रिया है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक क्षेत्र में प्राप्त किए क्षमताओं का या ज्ञान का अन्य क्षेत्रों में समस्या समाधान या ज्ञान अर्जन पर प्रभाव को संदर्भित करता है? तो दोस्तों, ये क्षेत्र में कोई भी ज्ञान आप सीखे हैं, अगर दूसरे क्षेत्र में वो सहायक कर रहा है या काम आ रहा है तो उसे हम क्या कहते हैं? प्रशिक्षण का अंतरण, यानी कि प्रशिक्षण का स्थानांतरण कहते हैं। ठीक है, क्रो एवं क्रो ने कहा है दोस्तों कि सीखने के एक क्षेत्र में अर्जित सोचने, महसूस करने या कार्य करने की आदतों, ज्ञान और कौशलों का सीखने के किसी दूसरे क्षेत्र में प्रयोग करना ही प्रायः प्रशिक्षण का अंतरण कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रशिक्षण में स्थानांतरण क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा, पुरानी सीख को नवीन अवस्था में प्रयोग करना ही प्रशिक्षण का स्थानांतरण है, यानी कि प्रशिक्षण के स्थानांतरण में आशय पुरानी सीख को नवीन अवस्था में प्रयोग करना है। प्रशिक्षण के स्थानांतरण की स्वास्थ्य शिक्षा में बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका होती है। जब किसी व्यक्ति को कोई खेल या कार्य का प्रशिक्षण दिया जाता है और वह उस स्थान से अन्यत्र चला जाता है तो वह अपना अनुभव दूसरों के साथ बांटता है, जिसका लाभ अन्य को भी मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने के स्थानांतरण का सिद्धांत कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, समान तत्वों का सिद्धांत। जब कुछ न कुछ समानता रहेगी तभी आपका तत्वों का स्थानांतरण होगा। तो दोस्तों सीखने की स्थानांतरण का सिद्धांत समान तत्वों के सिद्धांत से संबंधित है। थॉर्नडाइक तथा कुछ अन्य मनोवैज्ञानिक मानते हैं कि विषय वस्तु तथा प्रक्रियाओं में समानता होती है। मनुष्य के कुछ विशेष आदर्श व लक्ष्य होते हैं तथा जब वे उन क्षेत्रों में काम करते हैं जहां उनके लक्ष्य समान होते हैं, वहां प्रशिक्षण का स्थानांतरण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी खेल में सीखा गया कौशल अन्य खेलों को सीखने में सहायक होता है तो उसे कहते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, प्रशिक्षण का स्थानांतरण। ठीक है, यानी कि दोस्तों सीखने या अधिगम अथवा प्रशिक्षण का स्थानांतरण तब होता है जब कोई एक संदर्भ दूसरे संदर्भ में प्रदर्शन पर प्रभाव डालता है। एग्जाम्पल के तौर पर कार चलाना सीखने के बाद एक व्यक्ति को ट्रक को चलाने में मददगार साबित होता है, अर्थात वह ट्रक को जल्दी सीख लेता है। ठीक उसी प्रकार मौलिक कौशलों या क्रियाओं जैसे कि दौड़ना, फेंकना, जंप करना व्यक्ति को एथलीट एथलीट संबंधी इवेंट्स को सीखने में काफी मददगार साबित होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक परिस्थिति से दूसरी परिस्थिति में सीखना कहलाता है, क्या कहलाता है दोस्तों? अधिगम का स्थानांतरण। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, यानी transfer of learning, transfer of learning. Next है, अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार परिवर्तन कहलाता है। तो दोस्तों अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार परिवर्तन क्या कहलाता है? सीखना कहलाता है। ठीक है, काल्विन के अनुसार पहले से निर्मित व्यवहार में अनुभवों द्वारा हुए परिवर्तन को अधिगम कहते हैं। यानी कि पहले से जो, जो आप निर्मित किए हैं व्यवहार या उनमें जो अनुभव आप उसके द्वारा जो अनुभव प्राप्त करते हैं उसमें जो चेंजेज होते हैं उसी को अधिगम अधिगम कहते हैं। इस परिभाषा से स्पष्ट होता है कि सीखने के कारण व्यक्ति के व्यवहार में परिवर्तन आता है। व्यवहार में यह परिवर्तन बाह्य एवं आंतरिक दोनों ही प्रकार का होता है। अतः सीखना एक प्रक्रिया है जिसमें अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में स्थायी या अस्थायी परिवर्तन दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनुभव के परिणाम स्वरूप व्यवहार में कोई अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन को सामान्यता के रूप में जाना जाता है। तो इसको स्थायी परिवर्तन को क्या कहा जाता है दोस्तों? अधिगम। ठीक है, अनुभव परिणाम स्वरूप व्यवहार में कोई अपेक्षाकृत स्थायी परिवर्तन को हम क्या कहते हैं? अधिगम कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखना कौन सी प्रक्रिया है? वैज्ञानिक, व्यवहारिक, मनोवैज्ञानिक, व्यवसायिक। तो दोस्तों सीखना व्यवहारिक प्रक्रिया है, यानी कि व्यवहार में जब चेंजेज आते हैं अनुभव प्रशिक्षण द्वारा वही सीखना होता है, यह व्यवहारिक प्रक्रिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यवहार की वृद्धि को कहा जाता है। दोस्तों जब व्यवहार में आपके चेंजेज आते हैं, वृद्धि होती है, तो उसे हम क्या कहते हैं? सीखना कहते हैं। ठीक है, सीखना कहते हैं। यहाँ पे अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार की वृद्धि सीखना कहलाता है। अर्थात सीखना एक प्रक्रिया है जिसमें अनुभव एवं प्रशिक्षण द्वारा व्यवहार में स्थायी और अस्थायी परिवर्तन दिखाई देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनोविज्ञान की कौन सी शाखा सीखने के सिद्धांत के सबसे पास है? तो दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा, व्यवहारवाद शाखा सीखने के सिद्धांत के सबसे पास है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखना किस पर निर्भर करता है? परिपक्वता पर, आयु पर, अनुवांशिक पर, शरीर के विकास का प्रकार पर। तो दोस्तों सीखना परिपक्वता पर निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यानी सीखने की प्रक्रिया परिपक्वता पर निर्भर करती है। जैसे जैसे एक बालक परिपक्व होता जाता है वह नई नई क्रियाएं स्वयं ही सीखने लगता है। आयु बढ़ने से एक सामान्य बालक में परिपक्वता भी बढ़ती है और उसके सीखने की क्षमता में भी विकास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखना मुख्य रूप से निर्भर करता है, किस पर निर्भर करता है? परिपक्वता पर।
परिपक्वता वह वृद्धि है जो बिना किसी विशेष प्रशिक्षण अभ्यास के होती है। व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक वृद्धि भी इसके साथ जुड़ी होती है। मोटर कुशलता की प्रक्रिया में सुविधा लाने के लिए व्यक्ति की परिपक्वता के स्तर व उसी तरह के गतिविधियों का निर्धारण तय करना चाहिए। प्राइमरी ग्रेड के छात्रों को टेनिस सिखाना बुद्धिमत्तापूर्ण नहीं होगा, क्योंकि वे इसके हुनर को सीखने के लिए तत्पर नहीं होंगे। सीखना मुख्य रूप से परिपक्वता पर निर्भर करता है, इसलिए ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौशल अधिग्रहण मुख्य रूप से किस पर निर्भर करता है? समन्वय क्षमता पर, कि पेशीय ताकत पर, कि गति पर, कि लचीलापन पर? तो दोस्तों कौशल अधिग्रहण मुख्य रूप से समन्वय क्षमता यानी कोऑर्डिनेशन एबिलिटी पर निर्भर करता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें से कौन सा शब्द सीखने के पर्यायवाची के रूप में प्रयुक्त होता है? अभिप्रेरणा, यादस्ता, जानकारी, अभ्यस्ता। सीखना यानी दोस्तों आपको जब याद है, अब सीख गए हैं यानी आपको याद है, यानी यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, यादाश्त। यानी यादाश्त या स्मृति को सीखने के पर्यायवाची के रूप में जाना जाता है, क्योंकि सीखने की प्रक्रिया तभी स्थायी रूप ले सकती है जब सीखी गई क्रिया या ज्ञान आपको याद रहे, अन्यथा वह तो व्यर्थ ही माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्कूल जाने से पहले बच्चे किसके द्वारा तेजी से सीखते हैं? तो दोस्तों यह नकल द्वारा बच्चे स्कूल जाने से पहले बहुत तेजी से सीखते हैं। तो दोस्तों ये एक बात है कि प्रेक्षणात्मक यानी कि ऑब्जर्वेशनल सीखना तथा एक अनुकरण यानी नकल द्वारा सीखना, इमिशन में दोनों में अंतर होता है। प्रेक्षणात्मक सीखना में अनुकरण हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता। प्रेक्षणात्मक प्रेक्षणात्मक यानी कि ऑब्जर्वेशनल सीखना तब होता है जब परिस्थिति या उद्दीपन को ठीक ढंग से मानसिक रूप से संशोधित कर लिया जाए, अर्थात प्रेक्षणात्मक सीखना में संज्ञानात्मक प्रक्रियाओं की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, यानी ऑब्जर्वेशनल में, अवलोकन में। अनुकरण की प्रक्रिया में इन संज्ञानात्मक कारकों की भूमिका नहीं होती है और इसमें बिना सूझबूझ के दूसरे के व्यवहार को दोहराने की कोशिश किया जाता है, यानी कि अवलोकन और अनुकरण में अंतर है। उसमें सूझबूझ से अनुकरण किया जाता है, अवलोकन किया जाता है, जबकि अनुकरण या नकल में बच्चा कुछ जानता नहीं है, जैसे जो कर रहा है उसको सीधा सीधा वो नकल करता है। ठीक है, सूझबूझ के दोहराने की प्रक्रिया इसमें नहीं होती है, बिना सूझबूझ के होती है। और स्कूल जाने से पूर्व अर्थात अर्थात छोटे बच्चों को संज्ञानात्मक विकास पूर्ण नहीं हो, होने के कारण वे अनुकरण द्वारा यानी नकल द्वारा सीखते हैं। ठीक है, बालक जन्म लेने के बाद अनुकरण से सीखना आरंभ करता है और यह सतत अपने वातावरण से के संपर्क से सीखता रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अपने आप सीखने की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? व्याख्यान विधि, प्रेक्षण विधि, टास्क विधि, प्रदर्शन विधि। कौन है दोस्तों जो अपने आप सीख सकते हैं? यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा, प्रेक्षण विधि। यानी दोस्तों जिसमें बालक या व्यक्ति दूसरे के व्यवहार को देखकर उनके कौशलों को आसानी से अपना लेता है। इस विधि में व्यक्ति को कुछ अस्पष्ट तथा असंगठित सामग्रियां दी जाती हैं और व्यक्ति को उसका वर्णन करना होता है, जिसमें वे प्रायः अपने सामाजिक अभिप्रेरकों की अभिव्यक्ति अचेतन रूप से करते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि दोस्तों सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। दोस्तों वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास जाता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।